कैसे हैं आप सब? आज हम जो है DigiSaksham Programme ये क्या है और इसको जो है अभी क्यों लॉन्च किया गया है और इसकी वजह से क्या क्या लाभ पहुंचेगा किन किन को, तो इन सभी के बारे में जो है हम आज के इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा और जो भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सब के लिए भी बहुत ही फायदेमंद होगा। तो इस वीडियो को जो है एंड तक ज़रूर देखिएगा और अभी तक अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको अगला नोटिफिकेशन मिल सके। और साथ ही जो है इस वीडियो को लाइक करना प्लीज़ मत भूलिएगा। तो चलिए आज का जो डिस्कशन है वो अभी हम शुरू करते हैं। तो हाल ही में जो है केंद्रीय श्रम मंत्रालय और Microsoft India ने जो है संयुक्त रूप से युवाओं की रोजगार क्षमता को बढ़ाने के लिए जो है एक डिजिटल कौशल मंच डिजी सक्षम उसका शुभ मतलब शुभारंभ किया है। और ये जो संयुक्त पहल ग्रामीण और अर्ध शहरी क्षेत्रों के युवाओं को जो है प्रोत्साहन देने के लिए गवर्नमेंट के द्वारा संचालित जो प्रोग्राम्स जो है उनका विस्तार है। तो अभी ये क्या है, ये प्रोग्राम क्या है, तो उसके बारे में थोड़ा सा हम जान लेते हैं। DigiSaksham इनिशिएटिव के माध्यम से जो है इसके ज़रिए जो है फर्स्ट ईयर में तीन लाख से ज़्यादा जो मतलब यंग जो मतलब यूथ जो है या युवाएँ जो है उनको बुनियादी कौशल के साथ साथ उन्नत कंप्यूटिंग यानी कि एडवांस्ड कंप्यूटिंग के साथ साथ डिजिटल कौशल में मुफ्त प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा। और ये जो पहल जो है इस पहल में वंचित समुदायों से मतलब बैकवर्ड क्लास के जो कम्युनिटी है उनसे संबंधित अर्धशहरी क्षेत्रों के रोजगार चाहने वाले लोगों को प्राथमिकता दी जाएगी। तो इनमें जो है वे लोग भी शामिल होंगे जिन्होंने कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण जो है अपनी नौकरियाँ गंवा दी है। देश भर में जो है अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए मॉडल करियर केंद्रों यानी कि एमसीसी और राष्ट्रीय करियर सेवा केंद्रों उनमें एनसीएससी में जो है प्रशिक्षण का आयोजन किया जाएगा। तो इसका जो इम्प्लीमेंटेशन जो है डीजी सक्षम को Aga Khan rural report sorry rural support programme India A K R S P one द्वारा जो आई द्वारा जो है क्षेत्र में लागू किया जाएगा। और A K J R S P I के जो कि एक जो ये जो है ये गैर सांप्रदायिक गैर सरकारी विकास संगठन है। ये स्थानीय समुदायों को प्रत्यक्ष सहायता प्रदान कर ग्रामीण जो समुदाय जो है जो कम्युनिटी जो है विलेज कम्युनिटी तो उनकी बेहतरी के लिए जो है एक उत्प्रेरक के रूप में काम करता है। तो उसके बाद आता है उसके पोर्टल की जो भूमिका जो है, तो नौकरी की तलाश करने वाले लोग जो है नेशनल करियर सर्विस यानी कि पोर्टल के माध्यम से जो है प्रशिक्षण प्राप्त कर सकते हैं। जैसे कि एनसीएस पोर्टल एक वन स्टॉप समाधान है जो कि भारत के नागरिकों को रोजगार और करियर से संबंधित सेवाओं की एक विस्तृत श्रृंखला प्रदान करता है। तो इसका जो इम्प्लीमेंटेशन श्रम एवं रोज मंत्रालय द्वारा किया जाता है। तो इसके नीड क्या है, इसकी ज़रूरतें क्या है?
तो अभी देखिए कि ये जो है भारत के डिजिटल अंतर को पाटने, देश को समावेशी आर्थिक सुधार के मार्ग पर लाने और ना ही केवल घरेलू अर्थव्यवस्था की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए बल्कि जो कि विदेशों में जो भी रोजगार के जो अवसर है उसको भी प्रदान करने के लिए ये ज़रूरी है, ये मतलब आवश्यक है। तो अभी ये जो है युवाओं को रोजगार प्रदान करने हेतु जो है कुछ और भी जो इनिशिएटिव्स या जो कि स्कीम्स जो है वो जैसे कि प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 3.0 है एक जन, देन उसके बाद आता है जनरेशन अनलिमिटेड इन इंडिया यानी कि युवा और युवा, तो राष्ट्रीय करियर सेवा तीसरे में आता है, तो, तो फिर चौथे में आता है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना पीएमएमवाई, और उसके बाद आता है प्रधानमंत्री रोजगार प्रोत्साहन योजना पीएमआरपीवाई, और उसके बाद जो है महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना जो M G N R E G A है। तो ये सब जो है अभी जो कि युवाओं को जो है रोजगार प्रदान करने के लिए जो है बाकी मतलब इनिशिएटिव्स है। तो अभी आज के लिए इतना ही है, कल हम फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के एनालिसिस के वीडियो के साथ। तब तक के लिए जो है हमारा जो चैनल जो है इसको देखते रहिएगा, Like Share Subscribe करना प्लीज़ मत भूलिएगा। कोई अगर सुझाव हो तो कमेंट करना प्लीज़ मत भूलिएगा। और फिर इस वीडियो को जो है आशा करती हूँ जो वीडियो जो है आपके लिए बहुत ही फायदेमंद साबित होगा। तो इस वीडियो को एंड तक देखने के साथ साथ Like करना प्लीज़ मत भूलिएगा और कोई अगर सुझाव हो तो कमेंट करना प्लीज़ मत भूलिएगा, क्योंकि आपका जो सपोर्ट है वो हमें बहुत ही मोटिवेट करता है हार्डवर्क करने के लिए और ऐसे वीडियोस को आपके सामने प्रस्तुत करने के लिए। So please keep supporting us, keep watching our videos, like, share and subscribe. Take care. Jai Hind.